Hello everyone, welcome back to my channel once again. तो यहाँ पे इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं leetcode का आज का डेली प्रॉब्लम का Question. तो आज का कोई Question जो है ये मीडियम लेवल Question है और ये Question वैसे बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, बट स्पेशली इस वीडियो में मैं इसलिए डिस्कस करना चाहता हूँ क्योंकि इस वीडियो में जिस अप्रोच को मैं डिस्कस करूँगा वो लिटिल बिट डिफरेंट होगा। लाइक नॉर्मल जो बेसिक आपको एकदम सिंपल सा अप्रोच दिखेगा तो हम लोग उसके बारे में भी बात करेंगे एंड साथ ही साथ जो काइंड ऑफ डिफरेंट सॉल्यूशन जो है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले Question के गो थ्रू करते हैं एंड उसके बाद सिंपल अप्रोच देखेंगे, फिर जो इम्प्रोवाइज्ड अप्रोच है वो देखेंगे एंड लास्ट में कोड देखते हुए वीडियो को एंड करेंगे। ठीक है, तो Question काफ़ी ज़्यादा हद तक सिंपल है। ठीक है, अगर आप Question के नाम को अगर देखो तो rearrange array element wise sign, कहने का मतलब क्या है कि एरे का एलिमेंट जो है उसको आपको रीअरेंज करना है किसके हिसाब से, मतलब कुछ आपको जो भी रिक्वायरमेंट होगी वो कहीं ना कहीं साइन रिलेटेड होगा, राइट। तो अब हम जब Question पे जाएँगे तो हमको पूरा का पूरा पता चलेगा Question का, ये तो यार इसी चार पांच वर्ड में जो है ना पूरा Question लिखा हुआ है। ठीक है, Question क्या कर रहा है कि आपके पास नम से जो जीरो इंडेक्स्ड इंटीजर एरे है, मतलब आपके पास एक एरे दिया हुआ है जो कि इंटीजर का है और उसके इवन लेंथ है, इवन लेंथ है। ठीक है, तो जो लेंथ होगा एरे का वो हमेशा एक इवन नंबर होगा of equal number of positive and negative number. तो यहाँ पे एक चीज़ का बात क्लियर हो चुका कि जितने नंबर ऑफ पॉजिटिव होंगे उतने ही निगेटिव नंबर होंगे। तो हमारे पास क्या क्या है, लेट सपोज कि एरे ए आर आर है तो इसमें एन लिखते हैं हम लोग, राइट। तो एन क्या है, even number. Number of positive equal to number of negative. Negative कहने का मतलब निगेटिव एलिमेंट की बात हो रही है। ठीक, इसी स्टेटमेंट से एक और चीज हम लोग क्या निकाल सकते हैं कि ये जो आपका है, राइट, इसमें जीरो नहीं होंगे, क्योंकि जीरो के बारे में हम तो ये समझते हैं कि वो ना ही निगेटिव है ना ही पॉजिटिव है। ठीक है, तो जब ये इस तरीके का केस है तो इसका मतलब साफ कहना ये चाह रहा है कि इसमें जो है ना वो जीरो नहीं होंगे, सारे पॉजिटिव निगेटिव नंबर ही होंगे। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। Question क्या कर रहा है कि आपको इनको रीअरेंज करना है कुछ इस तरीके से कि हर एक कंसेक्यूटिव पेयर ऑफ इंटीजर है जो अपोजिट साइन रखे। For all integer with same sign order जो होगा वो प्रिजर्व होना चाहिए। ठीक है, and rearrange array begin with positive integer. तो इन तीन चीजों का सबसे पहले समझते हैं। इसने क्या बोला कि मान लो कि पॉजिटिव नंबर जैसे ऐसे मैंने रखा वन टू थ्री फोर और निगेटिव नंबर में minus one minus two minus three minus four है। मैं जस्ट एक रैंडम एग्जांपल उठाया हूँ जहाँ पे consecutive positive number and consecutive even negative number है। अब देखेंगे तो इस एरे में ये एरे में पहला कंडीशन क्या था, इन इवन नंबर होना चाहिए जो कि आठ है यहाँ पे, सही है। Number of positive number of negative element same है, ठीक है। तो एक वैलिड एरे मेरे पास आ चुका, यही आपको इनपुट में दिया जाएगा, राइट। ऐसा इनपुट कभी नहीं मिलेगा कि एक दो तीन चार है, माइनस में एक दो, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन ही है, माइनस चार है ही नहीं। ये जो ऊपर जिस जितने भी हमने कंडीशन डिस्कस करा वो सब इन, आपको जो भी इनपुट एरे दिए जा रहे हैं वो सब में अप्लाइड होगा, तो आपको कोड उसी के हिसाब से लिखना या सोचना है, ठीक है। अभी क्या है कि उसमें पहला कंडीशन ने क्या बोला है कि हमारा ये जो है, मान लो अब आठ को सफल करेंगे तो कुछ दो चार छः एंड आठ, मान लो ऐसा कुछ बना, ठीक है। अभी तो खाली है, जब बनेगा जो, तो इसमें होने क्या चाहिए, अगर ये पॉजिटिव से, ये पॉजिटिव अगर है तो इसको निगेटिव होना, इसको पॉजिटिव होना, इसको निगेटिव होना, पॉजिटिव होना, निगेटिव होना, पॉजिटिव होना, निगेटिव होना। ये पहला स्टेटमेंट को अगर हम समझे तो दो तरीके का केस सिर्फ बन रहा है, ऐसा कि या तो पहला एलिमेंट पॉजिटिव होगा तो ऐसा कुछ बनना चाहिए, हमेशा अल्टरनेट जो होगा पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव चलेगा, या तो अगर पहले को निगेटिव कर दिया तो ये होगा। तो यहाँ तक हमारे पास था पहले कंडीशन को पढ़ने के बाद। दूसरा क्या कहता है कि इसका नम, जो एलिमेंट है पॉजिटिव एलिमेंट मान लेते हैं हम, तो वन टू थ्री फोर, इसका ऑर्डर क्या है इस एरे में वन टू थ्री फोर। अब हम इसको इस एरे में वन टू थ्री फोर किसी भी तरीके से अरेंज करें चलेगा, लेकिन हम कुछ इस तरीके से अरेंज नहीं कर सकते। Minus one one, minus two three, minus three two, minus four four, इस तरीके से अगर हम अरेंज करें तो ये गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि इसका अगर हम ऑर्डर को देखें तो पहले वन आया, उसके बाद थ्री आ गया, यहाँ पहले वन है उसके बाद टू है, तो ऑर्डर क्या है वन टू थ्री फोर, यहाँ ऑर्डर क्या हो गया वन थ्री टू फोर। तो ये ऑर्डर इसका जो रहा है वो प्रिजर्व नहीं रहा, सेम नहीं रहा। तो हमको उस ऑर्डर को भी साथ में रखना है। इसका मतलब पहला जो पॉजिटिव एलिमेंट है वो पहले ही आएगा, पॉजिटिव एलिमेंट के नंबर में वो पहला ही नंबर उसका होना चाहिए हमेशा, दूसरी जगह पे वो नहीं जाएगा या तीसरे जगह पे या कहीं पे भी। तो अपना स्थान उसने फिक्स कर रखा, तो वही फिक्स हमें स्थान उसको देना पड़ेगा, ठीक। उसी तरीके से निगेटिव में भी है। ये हो गया दूसरा कंडीशन। तीसरा कंडीशन उसने बोला कि हमेशा जो है वो पॉजिटिव से शुरू करना, इसका मतलब कि सीधा सीधे मुझे इसको काट देना, इसके बारे में नहीं सोचना, ठीक है। तो अब मैं इसको इरेज कर देता हूँ, राइट। तो हमारे पास एक ही सिचुएशन बच रही है अब। तो अब जब हम इन तीनों कंडीशन को अगर ऐसे डिस्कस कर लेते हैं तो हमें पता है कि ये positive negative positive negative positive negative इस तरीके से हमारा जो है एक एरे बनना है, और हमें पता भी है कि ऑर्डर किस तरीके से, जो पहला ये है तो पहला को यहाँ बैठा दिया, फिर ये दूसरा है दूसरा को बैठा दिया, तीसरा है तीसरा को बैठा दिया, चौथा है चौथा को बैठा दिया, माइनस वन तो ये पहले इसका स्थान, ये माइनस टू, ये माइनस थ्री और माइनस फोर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमें इजी लग रहा था। इजी इस तरीके से लग रहा था क्योंकि हमने क्या सोचा कि पहले हम पॉजिटिव को, क्योंकि उसका प्रिजर्व करना है हमें ऑर्डर को, तो हम इसको उठाएंगे कहीं पे एक टेम्पररी एक एरे बना लेंगे उस एरे में हमने स्टोर कर लिया कि चलो वन टू थ्री फोर रख दिया और इसमें ना minus one minus two minus three minus four ऐसे करके रख दिया। अब एक दूसरा आंसर एरे बनाएंगे जो नॉर्मल हमारे दिमाग में आता है, ठीक है। आंसर एरे बनाएंगे और उसमें पहला एक इसको उठाएंगे, दूसरा में इसको उठाएंगे और ये लूप जो है अल्टरनेट चलता रहेगा चलता रहेगा और ये दोनों को उठा लेगा। अब इसके भी अलग अलग तरीके से इम्प्लीमेंटेशन आप अपने कर सकते हैं, बट लॉजिक ओवरऑल यही रहने वाला। अगर आप दो टेम्पररी, हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, दो टेम्पररी एरे का यूज कर रहे हैं। एक हमारा ये फाइनल एरे है, ठीक है, ये आपका आउटपुट एरे है, तो ये बिग ओ एन यहाँ भी ले रहा और ये भी बिग ओ एन बिग ओ एन, हमने दो अलग अलग टेम्पररी एरे को यूज करा। सिंपल कंस्ट्रेंट इतने टाइट नहीं है कि आप दो टेम्पररी एरे को यूज करने के बाद आपका किसी तरीके का इशू आएगा कोड, उसमें प्रॉब्लम नहीं है, एक्सेप्ट तो होना नहीं है। लेकिन हम इसको इस तरीके से ऑप्टिमाइज कर सकते हैं कि हम डायरेक्ट इनपुट एरे से ये आउटपुट एरे बनाएंगे, बीच में किसी भी टेम्पररी मेमोरी की हमें ज़रूरत नहीं है। और उस सॉल्यूशन पे मुझे थोड़ा सा फोकस करना है। मुझे इतना लगता है कि आप इस सॉल्यूशन को इतना में समझ गए होगे या तो आपको इतना की भी ज़रूरत नहीं पड़ी होगी। इसी चीज़ को मैं सोचते हुए आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, हम लोग क्या देख रहे हैं, अगर ये वन टू थ्री फोर है, minus one minus two minus three minus four है, राइट। हमने क्या इसको देखा कि ये ऐसे आ रहा है, minus one two comma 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 minus two three minus three four minus four. ये एग्जाम्पल ऐसे पिक करने का भी पीछे एक लॉजिक में, इस एग्जाम्पल को देख के आपको एक चीज़ समझ में आना चाहिए। तो क्या क्या हो रहा है, एक तो पहले पॉजिटिव एलिमेंट मुझे चूज करना है, तो ये पॉजिटिव एलिमेंट चूज होगा और अगला जो भी पॉजिटिव एलिमेंट आएगा मुझे पता है कि इसका पोजीशन क्या होगा। फर्स्ट पॉजिटिव एलिमेंट हमेशा जीरो पे आएगा, उसके बाद ये टू पे आएगा, जीरो तो ये टू सेकंड प्लेस, उसके बाद ये fourth place, zero one two three, sorry ये ये यहाँ नहीं होना चाहिए था, एरो गलत हो गया, यहाँ से यहाँ फोर्थ, तो जीरो टू फोर सिक्स, तो आपको ये तो एग्जाम एरे में दिख ही रहा। इसी चीज को सोचना, इसी चीज को विजुअलाइज करना। मैंने क्या करा, इस एरे को इटरेट करना शुरू करा, ठीक है। हमारे पास दो वेरिएबल है, इसको मैं वहाँ ना लिखकर यहाँ पे लिखता हूँ, आप लॉजिक समझने की कोशिश करना। Pos equal to positive equal to negative, POS मैंने कर दिया उसको, निगेटिव इक्वल टू वन, ये जीरो और ये one, positive equal to zero, negative equal to one. ये क्या रखा है, ये क्वेश्चन के हिसाब से ही ये पोजीशन फिक्स हो गई कि पॉजिटिव पहला जीरो पे आएगा, निगेटिव पहला वन पे आएगा। अब मैं एरे को इटरेट करूंगा, जो इनपुट एरे है, हमारे पास दो ही एरे है, एक तो फाइनल और एक इनपुट। जब भी मैं इटरेट कर रहा हूँ इसका मतलब मैं इनपुट एरे को देख रहा हूँ, उसके आगे बढ़ रहा हूँ उसमें, ठीक है। तो जब मैं इस एरे को पढ़ रहा हूँ, देख रहा हूँ, तो मुझे या तो पॉजिटिव एलिमेंट मिलेगा या तो निगेटिव एलिमेंट, दो ही बात है, ठीक है। जीरो है ही नहीं तो उसमें कोई कंडीशन नहीं है। अगर पॉजिटिव मिला तो पॉजिटिव का मुझे पोजीशन पता है, तो इस एरे में इसको मैं ऐसे खाली कर देता हूँ पहले, चार पाँच छः सात आठ, मैंने खाली करा पूरा, अभी एरे में कुछ नहीं भरा हुआ है। मैंने पॉजिटिव एलिमेंट का पोजीशन जीरो रखा है, पॉजिटिव भी इसको पॉइंट कर रहा होगा और निगेटिव इसको पॉइंट कर रहा होगा, ठीक है। अगर पॉजिटिव एलिमेंट मिल रहा मुझे यहाँ पे तो मैं पॉजिटिव को यहाँ पे फिल कर दूंगा। तो जैसे वन मिला तो मैंने वन, वन को फिल करा और पॉजिटिव को बढ़ा के ले आया यहाँ पे, तब ये पॉजिटिव यहाँ पे ना पॉइंट करके अब यहाँ पॉइंट करने लग गया, ठीक है। अब टू मिल गया तो टू मैंने यहाँ पे फिल करा और फिर पॉजिटिव को बढ़ा दिया यहाँ पे, राइट। तब यहाँ पे पॉइंट ना करके अब यहाँ आ गया। अब उसके बाद थ्री मिला तो मैंने यहाँ कर दिया, थ्री के बाद फोर मिला, अब यहाँ पे बढ़ पॉइंट करने लग गया, फिर फोर मिला यहाँ पे रख दिया। उसके बाद निगेटिव मिल रहा, अब निगेटिव मिला तो ये माइनस वन रखेगा, निगेटिव फिर इसको पॉइंट करने लगेगा, ऐसा कुछ, ठीक। फिर यहाँ पे माइनस टू फिल करेंगे, फिर प्लस टू करेंगे, फिर माइनस थ्री यहाँ फिल करेंगे, फिर प्लस टू पोजीशन में इसका करेंगे और माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है। आपको एक चीज समझ में आ रही है, मैंने पहले क्या करा, वन टू थ्री फोर करा तो ये ये पोजीशन फिल कर दिया, बाकी पोजीशन एम्प्टी रही, जो निगेटिव एलिमेंट के पोजीशन थे वो एम्प्टी रही इस एग्जाम्पल के हिसाब से, राइट। अगर मैं इस एग्जाम्पल को थोड़ा और चेंज कर देता हूँ, one minus one minus two two three four minus three minus four, तो मैं क्या करूँगा, मैं पॉजिटिव को पहले यहाँ से देखा, पॉजिटिव मिला तो एक तो आठ जगह मैं बना लेता हूँ, पहले पॉजिटिव को रखा, अब पॉजिटिव यहाँ पॉइंट कर रहा है, ठीक है, ये पी है आपका, निगेटिव स्टिल यहाँ पे भी है। अब माइनस वन मिला निगेटिव, तो माइनस वन मैंने रखा, अब निगेटिव को उठाया यहाँ से, निगेटिव यहाँ चला गया, ठीक है, ये निगेटिव को पॉइंट करा। अगला निगेटिव एलिमेंट मिला, निगेटिव यहाँ पे आएगा, फिर इसको उठाया, इसका प्लस दो करेंगे तो अब यहाँ पॉइंट करने लग गया। ये बता रहा है कि अगला निगेटिव या अगला पॉजिटिव नंबर मुझे कहाँ पे रखना है, तो उसी के हिसाब से ये चीज़ें डिसाइड होती चल जाएगी, राइट। तो अब माइनस दो के बाद पॉजिटिव मिल गया तो पॉजिटिव को मुझे यहाँ रखना है, इसको उठाया, अब ये यहाँ पॉइंट करने लग गया।
फिर पॉजिटिव मिला, फिर यहाँ रखा, इसको अगले पे पॉइंट करा दिया तो प्लस टू पे है, और उसके हिसाब से ये माइनस थ्री और ये माइनस फोर, तो ये यहाँ पे पॉइंट करेगा, इसको उठाएंगे अभी यहाँ पे पॉइंट करा देंगे, ये माइनस फोर हो जाएगा। ओके, आई थिंक ये फोर, तो यहाँ पे यही आ जाएगा। तो इस तरीके से आपका पूरा जो एरे है वो एज इट इज बन जाएगा। अगर आप देखो तो यही आपका आंसर बनने वाला, ठीक है। हमने क्या करा, हमने सिर्फ दो पॉजिटिव निगेटिव दो वेरिएबल बनाए और उसमें थोड़ी सी एक तरीके का मैंने लॉजिक फिल्टर आउट करा कि हर एक में क्या हो रहा है, एक फिल करने के बाद उसका नेक्स्ट पोजीशन ये प्लस टू पोजीशन पे जाने वाला है, तो पहले से प्लस दो करके चल गया। और इस चीज़ को हम इटरेट जब करेंगे तो आपको पता चल रहा होगा कि कोई भी टेम्पररी एरे की किसी भी दूसरे तरीके के स्टोरेज की मुझे ज़रूरत नहीं पड़ रही है, मैं डायरेक्ट इनपुट से आउटपुट एरे ऐसे बना रहा हूँ। इसका भी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बिग ओ एन है, उसका भी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बिग ओ एन है। मेमोरी इसमें भी अगर आप कॉम्प्लेक्सिटी वाइज देखो तो बिग ओ एन है, उसमें भी बिग ओ एन है। फर्क इतना पड़ रहा है कि बीच की जो टेम्पररी स्पेस जो यूज कर रहे थे हम लोग, वो ना होकर यहाँ पे डायरेक्ट हो रहा। मुझे ये वाला अप्रोच पता नहीं, मैंने ऐसे मॉर्निंग में मैं बैठा था, अचानक देखा क्वेश्चन, मुझे स्ट्राइक करा। इस क्वेश्चन को मैंने पहले जब आप, अगर आप इस क्वेश्चन के सबमिशन पे जाओगे तो मैंने बहुत पहले इस क्वेश्चन को उसी हिसाब से बनाया। अब देखो इसके रन टाइम में कितना का फर्क है, 415 मिली सेकेंड, ये आज का है फ्यू सेकेंड से गो, ठीक है। मेमोरी में भी देखो फर्क है, रन टाइम में भी फर्क है। रन टाइम थोड़ा सा ऊपर नीचे होता है कभी कभी, बट ये ड्रास्टिक चेंज 400 से 150 पे देख रहे हो। ये 2022 का मैंने जब शुरू करा होगा तब, आज 2024 है, पूरे दो साल के बाद ये जब मैंने देखा क्वेश्चन, मुझे अचानक ही क्वेश्चन का इस तरीके से इम्प्लीमेंटेशन समझ में आ रहा, ठीक है। तो मुझे लगता है कि आप आई आई थिंक इस अप्रोच को अगर आप समझ रहे हो तो अच्छा है, नहीं तो थोड़ा सा इस पर मतलब आपको थोड़ा सा और प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, सोचने की ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लॉजिक तो ये नहीं है। ओके ओके, तो अब हम लोग कोड पे आते हैं। अब इतना समझने के बाद मुझे नहीं लगता कोड में बहुत कुछ ज़्यादा आपको देखने के जैसे बचा है, और कोड कोड में बहुत ज़्यादा कुछ है भी नहीं। तो सिंपल पॉजिटिव निगेटिव मैंने दो ऐसा रखा, ठीक है। एसआरटी यहाँ पे मैंने ऐसा रखा, ये अब काइंड ऑफ एक तरीके का वैलिडेशन है कि ये हमेशा, जैसे क्वेश्चन अपने आपको दिया गया है कि हमेशा एक इवन नंबर होगा, तो मैंने चेक कर लिया कि इवन है या नहीं, इवन होगा तब ये पास करेगा, आगे आगे बढ़ेगा। तो मैंने आंसर एरे बनाया, सारे जीरोस फिल करा। आप यहाँ पे कुछ भी कर दो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, अल्दो हमारे पास सारे एलिमेंट हैं तो हर एक पोजीशन पे एक एलिमेंट आने वाला है, तो ये zero one minus one two कुछ भी रखो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। नम्स को मैंने इटरेट करा, आप देखो कोई भी टेम्पररी एरे नहीं बनाया मैंने, फाइनल एरे ये बन रहा, नम्स हमारे पास इनपुट में मिल रहा, और मैंने नम्स को चेक करा, अगर ये पॉजिटिव है तो डाला, पॉजिटिव के पोजीशन को दो बढ़ाया, निगेटिव है निगेटिव के पोजीशन को डाल में डाला और ये निगेटिव के पोजीशन को दो बढ़ाया, और इस तरीके से पूरा एरे इटरेट करने के बाद पूरा फाइनल एरे जो है वो बन जाएगा, ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, सिंपल ऐसे रीअरेंज हो जाएगा।
होने के बाद सिंपल आउटपुट एरे को प्रिंट कर दो, वापस उसको दे दो और क्वेश्चन को ख़त्म करो। तो इसी बात पे मैं भी इस वीडियो को ख़त्म करता हूँ। आई होप कि आपको सब कुछ समझ में आया हो, बट अगर किसी भी तरीके का डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ लो। वैसे इस कोड का लिंक जो है नीचे आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, क्वेश्चन का लिंक भी डाल दूंगा, ठीक है, वहाँ से सारा कुछ आप देख सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो इस क्वेश्चन को लेकर। कोई तरीके का डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, अदरवाइज टॉपमेट का लिंक भी नीचे दिया हुआ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। किसी भी तरीके का ऐसा पर्सनल डिस्कशन करना है आपको किसी भी तरीके से तो आप वहाँ पे जाकर आप अपना आप बुक कर सकते हो स्लॉट, ठीक है। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।